सो गाइस अभी चार्ट के ऊपर आपको दिख रहा होगा कि ये मेरे पास option chain का एक्सेल सेट है, ठीक है, और ये ऑटोमेटिकली अपडेट हो रहा है। मैं अगर आपको यहाँ पे हाईलाइट करके दिखाऊँ तो आपको बहुत जगह दिख रहा होगा कि ये चेंज हो रहा है और ये पूरा का पूरा एक एक्सेल सीट है। आपको जैसे यहाँ पे अगर आप देखोगे, कहीं भी आप देखोगे तो चार्ट के ऊपर तो आपको ये दिख जाएगा कि ये ऑटोमेटिकली अपडेट हो रहा था। मैं इस वीडियो में आपको इसी के बारे में बताने वाला हूँ कि आप कैसे ये चीज़ कर सकते हो। इसमें आपको कोई भी ज़्यादा मेहनत नहीं है, सारा का सारा जो वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ वो बहुत ईजिली मैं आपको यहाँ पे जाकर के बता दूंगा। तो ये एक रॉ फॉर्म होगा। तो जैसे कि अभी आप निफ्टी फिफ्टी का देख रहे हो, तो निफ्टी फिफ्टी का अगर आप डाटा देखोगे तो ये लाइव मार्केट में लाइव अपडेट हो रहा है। तो मैं अगर आपको यहाँ पे दिखाऊँ तो ये लाइव मार्केट में ये लाइव अपडेट हो रहा है। अगर आपको यहाँ पे देखना हो दिख रहा होगा तो ये ऑटोमेटिकली चेंज हो रहा है। तो इसके बारे में इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। Hi guys, welcome back to my channel. इस वीडियो में हम बात करते हैं कैसे आप लोग ऑटोमेटिक एक्सेल सीट बना सकते हो option chain के ऊपर। option chain का डाटा है उसको कैसे आप एक्सेल के अंदर इंपोर्ट कर सकते हो और जो कि लाइव मार्केट में वो अपडेट होते रहेगा। पहले मैंने इससे पहले बहुत सारा वीडियो मैंने ऑलरेडी बना रखा है, लेकिन उसमें एक कॉमन इशू क्या आता है कि वो लाइव मार्केट में कभी कभी अपडेट नहीं होता। लेकिन इस वीडियो में आपको जो सॉल्यूशन प्रोवाइड करने वाला हूँ इसमें आपको कंप्लीटली लाइव मार्केट के अंदर वो चेंज होगा, या वो निफ्टी हो या फिर बैंक निफ्टी हो या फिर फिन निफ्टी हो, इन सभी का आप option chain का डाटा इंपोर्ट कर सकते हो एक्सेल के अंदर बहुत जल्दी और आपको उसमें कुछ भी ज़्यादा कुछ करने का जरूरत नहीं है। सो ये जितना भी option chain के अंदर आता है, for example Nifty, bank Nifty, fin Nifty, इन सभी का डाटा आप अपने एक्सेल के ऊपर इंपोर्ट कर सकते हो बिना किसी भी मेहनत के, ठीक है। आपको सिंपली कुछ कॉन्फ़िगर करना है और उसके बाद ये ऑटोमेटिकली होते रहेगा। तो चलो गाइस, हम लोग वीडियो को भी स्टार्ट करते हैं। और गाइस प्लीज़ अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, नोटिफिकेशन बेल दबा देना और कमेंट करके बताना आपको वीडियो कैसा लगा। और इसके साथ साथ प्लीज़ वीडियो को आप लोग लास्ट तक देखना, तब जाकर के आपको पूरा का पूरा चीज़ समझ आएगा। सो गाइस चलो हम लोग अभी वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि कैसे सारा कुछ करना है और कैसे सेटअप करना है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग यहाँ पे गूगल खोलते हैं। गूगल यहाँ पे खोलने के बाद हम लोग देखते हैं, तो मैं अपना क्रोम ब्राउजर खोल लेता हूँ। क्रोम ब्राउजर में खोलने के बाद मैं यहाँ पे सबसे पहले हमें एक वेबसाइट के ऊपर जाना है, ठीक है। तो वेबसाइट का क्या नाम है, आई फोर आई फोर ऑप्शन करके नाम है, ठीक है। तो आप जैसे ही इसके ऊपर क्लिक करोगे आपको इंटर करना है। ये देखो फर्स्ट वाला जो ऑप्शन आपको मिल जाएगा, आपको चार्ट के ऊपर यहाँ पे डिस्प्ले पे दिख रहा होगा कि आई फोर ऑप्शन करके W W W dot I four option dot com. हमें इस वेबसाइट को यहाँ पे खोलना है। तो ये अभी यहाँ पे खुल चुका है। देखो अब हम लोग इस वेबसाइट का यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं डाटा को इंपोर्ट करने के लिए। तो अगर यहाँ पे जाने के बाद अपना ये जो वेबसाइट है आपको हेल्प करेगा कैसे आपको डाटा को इंपोर्ट करना है एक्सेल के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे आने के बाद आपको दो तीन ऑप्शन मिल जाता है। सबसे पहला ऑप्शन आपको क्या मिल जाएगा, ट्राई इट फॉर फ्री और लॉगिन का। तो मेरा आईडी ऑलरेडी बना हुआ है तो मैं यहाँ पे लॉगिन करने वाला हूँ। अगर आप लोगों ने लॉगिन नहीं करा है, आप लोगों के पास आईडी नहीं है इसका, तो आप यहाँ पे प्लीज़ साइन अप पे कर करके आईडी बना लेना है, ठीक है। तो मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ कि आपको इसके ऊपर आईडी कैसे बनाना है। और ये जो वेबसाइट है इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो प्लीज़ एक बार चेक कर लेना, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने साइन अप पे क्लिक करा तो आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल करके कंटिन्यू करना है। तो मेरा आईडी ऑलरेडी बना हुआ है, तो मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ कि कैसे आपको यहाँ पे कॉन्फ़िगर करना है। तो मैं इसको सबसे पहले लॉगिन कर रहा हूँ। सो गाइस ये मेरा लॉगिन हो चुका है। मुझे यहाँ पे ये आई फोर ऑप्शन खोलने के बाद मुझे यहाँ पे एक्सेल के ऊपर जाना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एक्सेल के ऊपर सिंपली क्लिक करता हूँ। तो जैसे यहाँ पे व्यू पे क्लिक करोगे तो एक्सेल ही खुल जाएगा, नए पेज पे एक्सेल का खुल जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ से आपको सारा कुछ कॉन्फ़िगर करना है। सबसे पहले आपको यहाँ पे एक डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस डाउनलोड के ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे डाउनलोड के ऊपर क्लिक करके इसका एक सेटअप फाइल आता है, ठीक है। वो सेटअप फाइल क्या होता था, ये आपको कॉन्फ़िगर करने में हेल्प करेगा। तो यहाँ पे देखोगे सेटअप करके 860 के बी का है, ठीक है। तो बहुत एक एम बी से भी कम है, तो आप इसको डाउनलोड कर लेना। इसके बाद आपको इसको इंस्टॉल करना है, तो मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल कर लिया है। इसके बाद आपको सबसे पहले यहाँ पे क्लिक करके इंस्टॉल करना है। तो यहाँ पे अगर आप क्लिक करोगे तो ये देखोगे एक सेटअप खुल जाएगा थोड़ी देर बाद। तो मेरे एक्सेल के अंदर ये ऑलरेडी इंस्टॉल है। तो सिंपली मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे ऊपर में अगर आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे एक इंस्टॉलेशन हेल्प करके आपको ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। आपको इस इंस्टॉलेशन हेल्प के ऊपर क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करोगे एक नया विंडो खुल जाएगा। अब देखो यहाँ पे पूरा गाइड दिया हुआ है कि सबसे पहले आपको क्या करना है। तो सबसे पहले आपको ऑप्शन यहाँ पे यहाँ पे आपको जाना है, एक्सेल खोलना है और एक्सेल के अंदर जा करके आपको मोर ऑप्शंस के ऊपर क्लिक करके यहाँ पे ट्रस्ट सेंटर के जा करके इसको इनेबल कर देना है, ठीक है। तो फर्स्ट स्टेप मेरे साथ साथ आप कर लेना कि एक्सेल के ऊपर सबसे पहले आप कॉन्फ़िगर कर लेना। तो मैंने यहाँ पे एक्सेल यहाँ पे जैसे मैंने यहाँ पे खोला, यहाँ पे आपको फाइल के ऊपर जाना है, यहाँ नीचे आपको ऑप्शंस मिल जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शंस के ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको सबसे नीचे एक ट्रस्ट सेंटर करके मिल जाएगा। तो इसका ट्रस्ट सेंटर सेटिंग खोल लेना यहाँ पे एक बार। और यहाँ पे खोलने के बाद आप वेबसाइट के ऊपर देख लो कि वेबसाइट के ऊपर और क्या क्या आ रहा है। तो सबसे पहला आपको इन दोनों को अनटिक करके रखना है, ठीक है। और उसके बाद तो मैं इसको सबसे पहले अनटिक कर लेता हूँ, इन दोनों को अनटिक कर लेता हूँ यहाँ पे। तो देखोगे तो हमें ट्रस्ट सेंटर में यहाँ पे हमें अनटिक करना था, तो ट्रस्ट सेंटर में हमें यहाँ पे जा करके एड इन्स पे जा करके दोनों को अनटिक करना है, ओके। तो एड इन्स पे जा करके मैंने मेरा ऑलरेडी यहाँ पे कॉन्फ़िगर हो रखा है, तो इन दोनों को आपको अनटिक रखना है। यहाँ पे क्लिक करोगे तो ये टिक हो जाएगा, इसको आपको अनटिक रखना है। ओके कर दो यहाँ पे। जैसे ही ओके करके इसको ओके करोगे तो ये एक्सेल आपका पूरा कॉन्फ़िगर हो गया। अब आपने जो सेटअप इंस्टॉल करा, ठीक है, तो वो सेटअप इंस्टॉल करोगे तो एक्सेल में आपको यहाँ पे एक अदर ऑप्शन मिल जाएगा। ये देखो यहाँ पे आपको कोर एपीआई करके फोर आ जाएगा ऑप्शन, आई फोर, ठीक है। तो कोर एपीआई आई फोर करके ऑप्शन आ गया, आपको इसके ऊपर सिंपली क्लिक करना है। तो मैं इसको सिंपली यहाँ पे क्लिक करता हूँ। अब यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ क्या जाता है कि यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेगा, एक यूज़र आईडी का ऑप्शन मिलेगा और एक पासवर्ड का ऑप्शन मिलेगा। तो यूज़र आईडी कहाँ से लाए, तो जब भी आपने वेबसाइट पे जैसे ही आपने यहाँ पे जा करके किया होगा, आपने यहाँ पे रजिस्टर करा होगा वेबसाइट पे, तो आपको यहाँ पे एक पूरा का पूरा प्रोफाइल मिल गया होगा, ये आपको डैशबोर्ड मिल गया होगा। आपको डैशबोर्ड से यहाँ पे प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करना है। तो प्रोफाइल के ऊपर आपको यहाँ से जाना है। तो मैंने यहाँ पे प्रोफाइल पे क्लिक करा तो देखो यहाँ पे मेरा यूज़र आईडी आ गया। तो मुझे इस यूज़र आईडी को यहाँ से कॉपी कर लेना है। तो मैं इसको यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ एंड यहाँ पे मुझे पेस्ट करना है इसको। तो आई गेस डायरेक्टली ये पेस्ट नहीं होता है, एक्सेल का ये एक अलग फीचर है कि यहाँ पे डायरेक्टली आप इसको पेस्ट नहीं कर सकते हो। तो मैं इस आईडी को वहाँ पे जा करके लिख दूंगा। अब मुझे यहाँ पे पासवर्ड डालना है, तो मुझे यहाँ पे जो मेरा पासवर्ड है मैं उस पासवर्ड को यहाँ पे डालने वाला हूँ। तो उस पासवर्ड को हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। सो गाइस मुझे यहाँ पे पासवर्ड अपना डालना है, तो मैं अपना पासवर्ड डाल देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। अब मैंने यहाँ पे अपना आईडी और पासवर्ड दोनों डाल दिया। मुझे सिंपली यहाँ पे कनेक्ट पे क्लिक करना है। तो जैसे ही मैं कनेक्ट पे क्लिक करूँगा, ये देखोगे तो यहाँ पे ये पूरा का पूरा जाकर के एक विंडो खुल जाएगा। ये देखो ये पूरा का पूरा option chain आपके पास आ गया है।
अभी यहाँ पे देखोगे तो आपका दो तीन ऑप्शन और आपको बढ़ गया है यहाँ पे। फॉर एग्जांपल यहाँ पे आपको निफ्टी आ रहा है, यहाँ पे एक्सपायरी चेक करने के लिए आ रहा है और ये थोड़ा इनका इनबिल्ट डाटा है जो आपको लोड हुआ है यहाँ पे, तो आपको उसका कुछ नहीं करना है और नीचे में आपको पूरा का पूरा option chain खुल चुका है। तो अभी मैं आपको यहाँ पे चेंज करके दिखाता हूँ कि ये कैसे होता है। देखो आपको निफ्टी का डाटा चाहिए तो आपको सिंपली निफ्टी के ऊपर क्लिक करना है, फिर निफ्टी का चाहिए तो फिर निफ्टी पर क्लिक करोगे तो ये तो चेंज हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे सिंपली सो पे क्लिक करना है। तो फिर निफ्टी पे जैसे ही आपने क्लिक करा, अब आपको यहाँ पे सो पे क्लिक करना है। तो जैसे ही सो पे क्लिक करोगे ये थोड़ा लोड होगा और वापस से यहाँ पे देखोगे तो डाटा आ जाएगा। तो यहाँ पे थोड़ा वेट कर लेते हैं। देखो यहाँ पे डाटा आ चुका है। अब आपको ये एक्सेल एक रॉड एक्सेल मिल चुका है। अब आप यहाँ पे जाकर के इसको पूरा का पूरा कस्टमाइज कर सकते हो, कॉन्फ़िगर कर सकते हो। अभी हम लोग बैंक निफ्टी के ऊपर देख लेते हैं कि बैंक निफ्टी का हमें देखना है। तो यहाँ पे इसके नीचे वाले में ऑप्शन में आपको एक्सपायरी डेट आ जाएगा कि आपको कौन सा एक्सपायरी का यहाँ पे जाकर के चूज़ करना है। तो मुझे जितना भी एक्सपायरी यहाँ पे जाकर के चूज़ करना है, मतलब यहाँ पे अट्ठाईस तीन दो हज़ार चौबीस तक का डाटा आ रहा है। तो आप ये एक रॉ आपको option chain का डाटा मिल चुका है। अब ये लाइव मार्केट में अपडेट होता है, जैसा मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में दिखाया कि ये लाइव मार्केट में जाकर के अपडेट होता है। तो इसी अकॉर्डिंग आपको इसको जाकर के यूज़ करना है और आपको यहाँ से अलग अलग आपको सीट अगर बनाना है तो आप यहाँ से बना सकते हो। तो गाइस ये था, ये प्रॉपर मैंने आपको यहाँ पे बताया कि कैसे आपको इस वेबसाइट को यूज़ करके यहाँ पे जाकर के आपको option chain में जाकर के करना यूज़ करना है। सो गाइस ये था वीडियो के अंदर मैंने आपको पूरा प्रॉपर बताया कि कैसे आपको जाकर के इंपोर्ट करना है। इसके बाद अगर आपको कोई भी डाउट रह जाता है तो आप नीचे मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं उसमें आपको रिप्लाई कर दूंगा, या फिर मैं यहाँ पे कंपनी का वेबसाइट भी दे देता हूँ और यहाँ पे इनका कुछ आ, कस्टमर सपोर्ट का भी दे देता हूँ, तो आप वहाँ पे जाकर के ईजिली आप इनसे जाकर के जान सकते हो। तो गाइस होप आपको ये वीडियो समझ में आएगा, वीडियो अच्छा लगा हो तो गाइस मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you guys, thank you guys watching this video. मिलते हैं अगले वीडियो में।